तो जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के पहले राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष omar abdullah के एक बयान पर सियासी घमासान यहां पर छिड़ गया है। omar abdullah ने एक न्यूज़ एजेंसी को दिए इंटरव्यू में कहा कि संसद में हमले के दोषी अफजल गुरु को फांसी देकर कोई मकसद हल नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि अगर फांसी देने के लिए जम्मू कश्मीर सरकार की मंजूरी ज़रूरी होती तो वो कभी इसकी मंजूरी नहीं देते। omar abdullah के बयान पर बीजेपी नेता सज्जाद यूसुफ ने कहा कि अफजल गुरु की फांसी जम्मू कश्मीर के लोगों को न्याय दिलाने की दिशा में एक ज़रूरी कदम था। वहीं राज्य में 7 चुनाव लड़ रही कांग्रेस ने omar abdullah के इस बयान से किनारा कर लिया है। कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद ने कहा कि चुनाव के समय इस मुद्दे पर चर्चा की जरूरत ही क्या है।
My unfortunate thing was that the J&K government had nothing to do with Afzal Guru's execution. Otherwise, you would have had to do it with the permission of the state government, which I can tell you in no uncertain terms would not have been forthcoming.
Why?
It wouldn't have. We wouldn't have done it. I don't believe that any purpose was served by executing him. I don't.
भैया, यहाँ पे डिस्कशन नहीं कर सकते हैं। जहाँ इलेक्शन हो रहा है वहीं पर आपस में एक दूसरे जो बात कही जा रही है उसका कोई जवाब दे रहा है, कोई और बात कह रहा है, वो इलेक्शंस का मामला है। यहाँ पर क्या करेंगे, उस इलेक्शन को यहाँ थोड़ी डिस्कस करेंगे।